भाई साही के लिए भी हो चुकी है डॉक्टर सत्या की एंट्री इसके बाद क्या होने वाला है पाखी भवानी और साही का रियक्शन जी हां दोस्तों स्टाफ प्लस के मोस्ट पॉपिलर सीरिल गुमे किसी के प्यार में से कुछ खबरे सामने आ रही है खबरे ही नहीं बलकि अब तो सेल के आने वाले ट्राक की फूटेज भी सामने आ चुकी है जिसमें आप साफ तोर पर देख सकते हैं कि किस तरह से हरशद अरोडा ने एंट्री मारी है जी हां हरशद अरोडा अब इस सीरिल में डॉक्टर सत्या का किरदार निभाने वाले हैं अब इसके बाद पा बहुत हैरान होने वाली है साथी फिरात को तो जटका लगे गई तो चलिए बताते हैं सेल के आने वाले ट्रैक में कैसे पूरी कहानी में उथल पुतल होने वाली है भाई दोस्तों सबसे पहले आपको देखने को मिलेगा किस तरह से एक तकरार के बीच में डॉक्टर सत्या और जाकर सई मिलने वाले हैं जी हाँ जो नया हीरो सई के लिए आया है उनका नाम डॉक्टर सत्या होने वाला है जिसके मुलाकात कैबिन में भी सई से होने वाली है जहां सई के सीनियर डॉक्टर जो है वो बता रहे हैं कि ये डॉक्टर सत्या है और ये बहुत ही जादा सी बहस होने वाली है तो वहीं दूसरी और पाकी को लेके खबरें आ रही है कि पाकी तो खूब खुश होने वाली है क्योंकि पेचारी पाकी की जिंदगी में तुफान आ गया था जब से सई चवान निबास में आई है आपने नए प्रोमो में देखा भी होगा कि किस तहा से पा बहानी एक प्रेडिक्शन करती हुई नजर आई बहानी ने बोला अरे सोना ली तुचिंदा मत कर मुझे पता है मैंने सई की आज राशी पड़ी है उस राशी में लिखा हुआ था कि कुम राशी वालों के जिंदगी में आज कोई नई शुरुआत होने वाली है अब नई उम्मीद लगा रही थी कि में इसके विराट की जिन्दगी सुधर जाएगी तो यहां पर तुब इल्कूल उल्टा होने होने वाला है क्योंकि सई के जिंदगी में चार चांड लगाने के लिए कोई और आने वाला है अब देखना इंटर सत्या से प्यार करने से रोक पाए सब्सक्राइब कर लिए और अगर आप इस वीडियो को हमारे फेस्बूक पेज पर देख रहे हैं तो जल्दी से इसे भी फॉलो कर लें